तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं कहानी का आज का एपिसोड। कार्तिक का कमरा। पूरे कमरे में आरज़ू की सिसकियाँ और आहें सुनाई दे रही थी। कार्तिक के हाथों की मूवमेंट अभी भी जारी थी। आरज़ू ने कराते हुए कहा, Kartik please stop, I can't, बहुत अजीब लग रहा है। आरज़ू की बात सुनकर कार्तिक ने उसकी तरफ देखकर कहा, तुम मुझे खुद के अंदर महसूस करना चाहती हो बॉक्सर, इस वजह से तुम्हें ऐसा लग रहा है। कार्तिक की बात सुनकर आरज़ू के गाल जलने लगे क्योंकि वह समझ गई थी कि कार्तिक क्या कहना चाहता है। उसने हकलाते हुए कहा, कार्तिक नो प्लीज। कार्तिक ने अपने हाथों की मूवमेंट बढ़ाते हुए कहा, तुम्हें क्या लगता है अगर मुझे वह सब करना होता तो अभी मैं ये सब कर रहा होता। कार्तिक की बेशर्मी भरी बात सुनकर आरज़ू ने गुस्से से कहा, तुम बहुत बेशर्म हो गए हो कार्तिक। कार्तिक ने आरज़ू की तरफ देखकर कहा, अच्छा तो वह कौन था जो इतनी सेक्सी ड्रेस पहनकर मुझे सिड्यूस करने के लिए मेरे कमरे में आया था? क्या मैं आया था तुम्हारे कमरे में? कार्तिक की बात सुनकर आरज़ू ने अपना चेहरा झुका लिया। इस वक्त वह किसी छोटे से बिल्ली के बच्चे की तरह लग रही थी जिसने कोई बहुत बड़ी गलती कर दी हो। आरज़ू को इस तरह से बिहेव करता देख कार्तिक ने मुस्कुराते हुए कहा, आज मुझे मेरी बोल्ड और डोमिनेटिंग बॉक्सर से अलग क्यूट और प्यारी बॉक्सर देखने को मिली है और मुझे यही पसंद है, खासकर जब भी हम रोमांस कर रहे हो। कार्तिक की बात सुनकर आरज़ू शर्म आने लगी। आरज़ू को इस तरह से करता देख कार्तिक ने अपने होठों को एक बार फिर से उसके होठों पर रखा और किस करने लगा। इस बार उन दोनों की किस काफी ज्यादा डोमिनेटिंग और फोर्सफुल थी। आरज़ू भी पूरी शिद्दत से कार्तिक के होठों पर किस कर रही थी। कुछ देर बाद दोनों ने एक दूसरे को छोड़ा। एक दूसरे को छोड़ते ही दोनों लंबी लंबी साँसें लेने लगे। कार्तिक ने आरज़ू की तरफ देखा जो एक शातिर मुस्कुराहट के साथ उसे देख रही थी। आरज़ू ने कार्तिक के होठों पर काटते हुए कहा, आरज़ू हमेशा बोल्ड और डोमिनेटिंग थी और डोमिनेटिंग ही रहेगी। इतना कहकर उसने कार्तिक को पलट दिया और कार्तिक के ऊपर बैठ गई। दोनों के शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था, पर अब आरज़ू की शर्म जैसे गायब हो गई थी। आरज़ू की हरकत देखकर कार्तिक हैरानी से उसे देखने लगा जो थोड़ी देर पहले शर्मा रही थी, अब बिल्कुल बेशर्म होकर उसके ऊपर बिना कपड़ों के बैठी हुई थी। आरज़ू के तरफ देखकर कार्तिक ने कहा, तुम क्या कर रही हो बॉक्सर? आरज़ू ने शैतानी मुस्कुराहट के साथ कार्तिक को देखा और कहा, अब तक तुमने मुझे सेटिस्फाई किया, अब मेरी बारी। इतना कहकर आरज़ू ने अपने होंठ कार्तिक के होठों पर रखे और उसे फोर्सफुली किस करने लगी।
कार्तिक तो हैरान था कि उसकी बॉक्सर फिर से अपने पहले वाले अवतार में आकर बेशर्म हो गई थी, पर कार्तिक भी इस किस को एंजॉय करते हुए किस बैक कर रहा था। काफ़ी देर तक आरज़ू कार्तिक को किस करती रही, उसके बाद उसने कार्तिक को छोड़ा। आरज़ू के छोड़ा थी दोनों लंबी लंबी साँसें लेने लगे। आरज़ू के छोड़ते ही कार्तिक ने मुस्कुराते हुए देखा, पर आरज़ू यहीं पर नहीं रुकी। उसने अपने होंठ कार्तिक की कॉलर बोन और उसके सीने पर चलाना शुरू कर दिए, जिससे कार्तिक की निचली बॉडी फिर से हरकत में आ गई। पर आरज़ू अब कार्तिक की कोई भी बात सुनने के मूड में नहीं लग रही थी। कार्तिक ने कहा, बॉक्सर प्लीज मत करो, इस बार मैं खुद को नहीं रोक पाऊँगा, फिर तुम रिग्रेट करोगी। आरज़ू ने चेहरा ऊपर उठाकर कार्तिक की तरफ देखा, जिसके माथे पर ठंडे पसीने आ रहे थे। उसने कहा, इस बार मैं रिग्रेट नहीं करूँगी। इतना कहकर वो अपने होंठ कार्तिक के खुले सीखने पर फिराने लगे। कार्तिक की बॉडी किसी मॉडल से कम नहीं थी, जिस वजह से आरज़ू उसकी बॉडी को छूने से खुद को नहीं रोक पा रही थी। आरज़ू काफ़ी डोमिनेटिंग बिहेव कर रही थी, जिससे कहीं ना कहीं कार्तिक को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। कुछ देर तक कार्तिक के खुले सीने और उसकी एप्स पर किस करने के बाद आरज़ू धीरे धीरे नीचे आने लगी। आरज़ू की हरकत देखकर कार्तिक ने हैरानी से कहा, ये तुम क्या कर रही हो? आरज़ू ने उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा, वही जो तुम कर रहे थे। इससे पहले कि कार्तिक कुछ कह पाता, आरज़ू ने अपने होंठ कार्तिक के हार्डनेस पर फिरना शुरू कर दिया, जिस वजह से कार्तिक ने आहें भरना शुरू कर दिया। कार्तिक ने भी कस के आरज़ू के बालों को अपनी मुट्ठी में भर लिया और कराते हुए कहा, आरज़ू ऐसा मत करो, हट जाओ वहां से। पर आरज़ू कहाँ मानने वाली थी। आरज़ू अब फुल ऑन मूड में आ चुकी थी। आरज़ू वहां पर किस और वाइट करने लगी और पूरे कमरे में अब कार्तिक के कराने की आवाज़ें गूंज रही थी, जिस वजह से आरज़ू और भी ज़्यादा वाइल्ड बिहेव कर रही थी। कुछ देर तक कार्तिक ने उसे रोकने की कोशिश की, पर बाद में उसे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। ये फीलिंग उसके लिए काफ़ी नहीं पर अच्छी थी, इसलिए अब उसे कार्तिक आरज़ू के ऐसा करने से अच्छा लग रहा था और वह कराते हुए आरज़ू को करने को कह रहा था। आरज़ू भी काफ़ी डोमिनेटिंग होकर कार्तिक को प्यार कर रही थी। पूरे कमरे में दोनों सिसकियां और आहे की आवाज़ सुनाई दे रही थी, जिससे कमरे का माहौल गर्म हो रहा था। पूरी रात दोनों एक दूसरे को प्यार करते रहे। उनके बीच अब कोई पर्दा नहीं था। भले ही दोनों एक दूसरे के साथ बचपन से थे, पर आज उन्होंने अपने प्यार का पहला पड़ाव पार कर लिया था। भले ही दोनों पूरी तरह से एक नहीं हुए थे, पर उनके लिए यही बहुत ज़्यादा था। आधी रात को दोनों एक दूसरे को चिपक कर सो गए। अगली सुबह जब कार्तिक की आंखें खुली तब उसकी बाहों में उसका प्यार, उसकी लड़ाकू बॉक्सर उसे गले लगाकर सो रही थी।
कार्तिक ने मुस्कुराते हुए उसके माथे पर किस किया और कहा, मैं अपनी हर सुबह इसी तरह से चाहता हूँ तुम्हारी बाहों में। उसकी बात सुनकर आरज़ू ने धीरे से अपनी आँखें खोली और कहा, मैं अभी। आरज़ू की बात सुनकर कार्तिक ने मुस्कुराते हुए कहा, तो बॉक्सर अब तुम छुपकर मेरी बातें सुन रही थी। आरज़ू ने गुस्से से कहा, वह मेरी नींद खुल गई, मैंने जानबूझकर नहीं सुना। आरज़ू की बात सुनकर कार्तिक ने कहा, अच्छा पर मैं कैसे मान लूँ, क्योंकि कल जब तुम मुझे सिड्यूस करने के लिए कमरे में आई थी तब से अब मुझे तुम्हारी नीयत पर शक होने लगा है। आरज़ू ने जैसे ही कार्तिक की बात सुनी उसने गुस्से से कहा, अच्छा तो रात को कौन था जो मजे ले लेकर वह सब कर रहा था? आरज़ू की बात सुनकर कार्तिक ने आरज़ू के गाल पर किस करते हुए कहा, ओ माय एंग्री बर्ड, तुम तो गुस्सा हो गई, अच्छा तुमने नहीं किया था मजा ले लेकर वह सब। कार्तिक की बात सुनकर एक बार फिर से आरज़ू के गाल लाल हो गए। आरज़ू ने कार्तिक को साइड में धक्का दिया और कहा, उठो अब जल्दी से, मुझे आज कॉलेज के लिए भी जाना है, प्रिंसेस भी नहीं उठी होगी, उसे जबरदस्ती तैयार करना होगा। वही कार्तिक ने जैसे ही आरज़ू की बात सुनी वह बेड से उठकर खड़ा हो गया। उसके खड़े होते ही आरज़ू घूर घूर कर उसे देखने लगी। कार्तिक ने एक नज़र खुद को देखा, वह पूरी तरह से नेकेड था और फिर उसने एक नज़र आरज़ू को देखा जो आंखें फाड़ फाड़ के उसे देख रही थी। उसने शैतानी मुस्कुराहट के साथ, बेशर्म तो तुम थी, अब तो खुलेआम ये सब कर रही हो। आरज़ू भी एटीट्यूड से कहा, तो तुम्हें क्या लगता है मैं बाकी लड़की शर्माती रहूंगी, तुमने अभी मेरी बोल्डनेस देखी कहाँ है कार्तिक? आरज़ू की बात सुनकर कार्तिक ने मुस्कुराते हुए कहा, कोई बात नहीं, पूरी जिंदगी पड़ी है तुम्हारी बोल्डनेस देखने के लिए, दिखाते रहना। कुछ देर बाद दोनों ने शावर लिया और तैयार हो गए। आरज़ू चुपके से कार्तिक के कमरे से निकलकर अपने कमरे में चली गई। कुछ देर बाद सुकून के कमरे में सुकून हाथी घोड़े बेचकर सो रही थी और आरज़ू, अनन्या और आयशा जी उसे उठाने के लिए पापड़ बेल रही थी। पर सुकून थी कि उठने को तैयार ही नहीं थी। आखिर में आरज़ू ने परेशान होकर जोर से चिल्लाया, सुकून उठ जा वरना मैं तुझे यही छोड़कर जाऊंगी। पर सुकून के कानों में तो जैसे उसकी आवाज़ पड़ ही नहीं रही थी, वह अभी भी मिनी कुंभकर्ण बनकर सो रही थी। आरज़ू ने गुस्से से आयशा जी की तरफ देखकर कहा, आंटी इतना क्यों होती है? आयशा जी ने कहा, मुझे क्या पता बेटा, बचपन से ही इसी तरह से सोती है। तभी आरज़ू को एक आइडिया निकला।
उसने जल्दी से अपना मोबाइल निकाला और एक ऑडियो प्ले कर दिया। ऑडियो अरमान की आवाज़ थी जिसमें अरमान कह रहा था, एंजल, आप कितना ज़्यादा सोते हो। यह असल में आरज़ू ने तब रिकॉर्ड किया था जब अरमान सुकून को पिछली बार उठाने के लिए आया था और उसकी आइडिया काम करके जैसे ही सुकून के कानों में अरमान की आवाज़ पड़ी, वह झट से उठकर बैठ गई। उसने अपनी आधी खुली आधी बंद आँखों से कहा, आप आ गए मिस्टर हैंडसम। वह देख अनन्या ने हँसते हुए कहा, सच में तुम्हारा आइडिया काम कर गया आरज़ू। आरज़ू ने एटीट्यूड से कहा, आरज़ू राठौड़ का कोई भी आइडिया फेल नहीं होता। वही सुकून ने जैसे ही अपने सामने खड़े लोगों को देखा उसका मुँह बन गया। उसने कहा, हमने हमारे मिस्टर हैंडसम की आवाज़ सुनी को कहा है। आयशा जी ने मुस्कुराते हुए कहा, वह बस एक ऑडियो था, अब आप जल्दी उठ जाए वरना आपको कॉलेज के लिए देर हो जाएगी। वहीं ये सुनकर कि यह सिर्फ अरमान की आवाज़ थी, सुकून की आँखें उदास हो गई। उसके चेहरे की उदासी देखकर आयशा जी ने कहा, बच्चे आप इस तरह से उदास क्यों हो रही हो? अरमान ने कहा है ना, वह शाम तक आ जाएँगे, फिर आप इस तरह से उदास होकर आज कॉलेज जाओगी तो आपका फर्स्ट डे अच्छा नहीं जाएगा। अब आप अपना मूड अच्छा करो और जल्दी से तैयार हो जाओ, आज आप अपने कॉलेज की दुनिया में पहला कदम रखने वाली हो। वही आयशा जी की बात सुनकर सुकून ने उदासी से कहा, पर हमें हमारे मिस्टर हैंडसम चाहिए हमारे साथ। आयशा जी ने कहा, तो जब अरमान रात को आ जाएँगे तब आप उन्हें कहना कि वह कल आपको कॉलेज छोड़ने आए। आयशा जी की बात सुनकर सुकून ने हाँ में सर हिलाया और बाथरूम में चली गई। कुछ देर बाद सुकून नहाकर बाहर आई। उसने बाहर आकर देखा उसके बेड पर पहले से ही उसके कपड़े आयशा जी ने रख दिए थे। उसने कपड़े देखे जिसमें ब्लैक कलर का डेनिम जीन्स और व्हाइट कलर की प्रिंटेड टी शर्ट थी। सुकून ने मुस्कुराते हुए वह कपड़े पहन लिए। कपड़े पहनने के बाद सुकून ने खुद को आईने में देखा, वह इस वक्त काफी क्यूट और प्यारी लग रही थी। सुकून ने खुद को आईने में देखते हुए कहा, हम कितने ज़्यादा क्यूट और खूबसूरत है, आज तो सभी लोग हमें देखकर जल जाएँगे। इतना कहकर उसने लिपस्टिक उठाया और अपने होठों पर लगा लिया। सुकून को मेकअप करने की आदत नहीं थी, वह बस लिपस्टिक और काजल लगाती थी। उनके होठों पर लिपस्टिक लगाए और आँखों में गहरा काजल। उसने अपने बालों को खुला छोड़ दिया जिसमें बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। सुकून की खूबसूरती इतनी थी कि कोई उसे दोबारा देखने से रोक नहीं पाता था। सुकून जैसे ही नीचे आई उसे देखकर सबने मुस्कुराते हुए, आप बहुत प्यारी लग रही हो। सुकून ने सबको गले लगाया और आरज़ू के साथ कॉलेज के लिए निकल गई। गाड़ी में भी चुपचाप बैठी हुई थी क्योंकि वह हमेशा से अरमान के साथ अपने कॉलेज के पहले दिन जाना चाहती थी, पर आज अरमान उसके साथ नहीं था। कुछ सालों में सुकून अरमान के ऊपर पूरी तरह से डिपेंड हो चुकी थी। उसके लिए अरमान उसकी ज़िंदगी था जिसके बिना वो जीने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। वही गाड़ी में आरज़ू भी आज चुपचाप बैठी हुई थी। सुकून अरमान के ख्यालों में खोई हुई थी, इस वजह से उसका ध्यान आरज़ू पर नहीं गया। आरज़ू कल रात के बारे में सोचकर ब्लश कर रही थी। आरज़ू जब भी एडल्ट फिल्म्स देखती थी उसके दिमाग में बार बार यही आता था कि जब वह कार्तिक के साथ यह सब करेगी तब उसे कैसा लगेगा, पर कल रात की बातें सोच सोचकर उसके पेट में तितलियां उड़ रही थी। उससे काफ़ी ज़्यादा खुशी हो रही थी। अगर रात को कार्तिक अपनी लिमिट क्रॉस करना भी चाहता तो आरज़ू उसे रोकने वाली नहीं थी, पर वह इस बात से खुश थी कि कार्तिक ने ये सोचा कि आज उनकी उम्र अभी कम है, इस वजह से कार्तिक अभी इतनी जल्दी अपने रिश्तों को आगे बढ़ाना नहीं चाहता था। इस वजह से कार्तिक पर आरज़ू को काफ़ी प्यार भी आ रहा था। गाड़ी में दोनों अपने ही ख्यालों में घूमती सुकून का मुंह गुस्से से फूला हुआ था क्योंकि सुबह से अरमान ने उसे फोन भी नहीं किया था। सुकून चुपचाप उदास गाड़ी में बैठी खिड़की से बाहर देख रही थी और आरज़ू अपने ख्यालों में ड्राइवर गाड़ी ड्राइव कर रहा था। अचानक से उसकी गाड़ी कॉलेज के कुछ दूरी पर आकर रुक गई। इस तरह से गाड़ी रुकता देखा आरज़ू ने हैरानी से कहा, क्या हुआ अंकल, आपने गाड़ी क्यों रोक? ड्राइवर ने अपना चेहरा आरज़ू की तरफ की और कहा, मैडम आगे गाड़ियां रुकी हुई है। आरज़ू ने खिड़की से बाहर देखा, बाहर कम से कम पंद्रह गाड़ियों का काफिला मौजूद था। गाड़ियों पर लगे लेबल को देखकर ही आरज़ू पहचान गई कि यह अरमान की गाड़ियां हैं क्योंकि गाड़ियों पर एआर का लेबल लगा हुआ था। आरज़ू ने एक नज़र सुकून की तरफ देखा जो अभी भी मुंह फुलाकर गुस्से से गाड़ी से बाहर देख रही थी। आरज़ू ने उसे छेड़ते हुए कहा, ओ मेरी सुकून रानी, तुम्हारे राजा आ गए हैं तुम्हें मनाने। सुकून ने मासूमियत से कहा, हमें तुमसे बात नहीं करनी है क्योंकि तुम हमारा मजाक उड़ा रहे हो, क्योंकि हमारे मिस्टर हैंडसम हमें छोड़ने नहीं आए। सुकून की बात सुन आरज़ू ने उसे छेड़ते हुए कहा, तुम्हारे मिस्टर हैंडसम तुम्हें छोड़ने नहीं आए हैं, जरा देखो तो सही। सुकून ने गाड़ी से बाहर देखा, गाड़ियों पर लगे लेबल को देखकर ही वो पहचान गई कि ये अरमान है, है यह महसूस करते ही सुकून जल्दी से गाड़ी से बाहर निकली और दौड़ते हुए गाड़ियों की तरह से मुस्कुराते हुए भाग रही थी। उसे इस तरह से गाड़ियों की तरफ भागता देख आरज़ू ने हंसते हुए कहा, सच में भाई प्रिंसेस से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। इतना सोचकर आरज़ू मुस्कुराने लगी। वही सुकून जैसे ही दौड़कर गाड़ियों की तरफ जा रही थी उसका ध्यान गया कि अरमान गाड़ी से बाहर निकलकर बोनट पर लात रखकर उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा रहा था।
आरज़ू भी गाड़ी में जो सुकून और अरमान को देख रही थी, सुकून ज़्यादा ज़ोर से दौड़ते हुए जाकर सीधा अरमान की बाहों में समा गई। अरमान ने भी उसके उसे कस के गले लगाया। सुकून ने उसकी बाहों में समाते हुए कहा, हम आपसे नाराज़ हैं, आपने हमें आज सुबह भी फ़ोन नहीं किया और हम कॉलेज भी अब नहीं जाने वाले थे क्योंकि हमारा दिल नहीं कर रहा था। सुकून की बात सुनकर अरमान ने कुछ नहीं कहा और उसका चेहरा अपने हाथ में भरकर उसकी आँखों में देखते हुए कहा, अब तो मैं आ गया हूँ ना, अब आप खुश है ना एंजल? सुकून ने मासूमियत से और मुस्कुराते हुए हाँ कहा। पर आप कैसे आए? अरमान ने कहा, एरोप्लेन से। सुकून ने मुँह बनाकर कहा, वह तो हमें पता है, पर आप तो रात को आने वाले थे ना। अरमान ने उसे अपने करीब खींचकर उसके माथे पर किस करते हुए कहा, पर मैं अपनी एंजला के लिए जल्दी आ गया। क्या आप इस बात से खुश नहीं हो? सुकून में जल्दी से अपना सर हिलाकर कहा, हम बहुत खुश हैं। अरमान ने उसे कस के गले लगाया। इन दो दिनों में जब उसने सुकून को नहीं देखा था तब वही जानता था कि उसकी कितनी याद उसे आ रही थी। अरमान ने सुकून का चेहरा अपने हाथों में भरा और उसके होठों पर अपने होंठ रख दिए। गाड़ी से बाहर सभी बॉडीगार्ड्स जो अरमान और सुकून की प्रोटेक्शन के लिए खड़े थे, जैसे ही उन्होंने ये सब देखा उन्होंने अपनी नज़रें नीचे कर ली क्योंकि उन्हें अपने बॉस को इस तरह से देखना अलाउड नहीं था। वही आरज़ू भी गाड़ी से बाहर निकलकर मुस्कुराते हुए उन दोनों को देख रही थी। आरज़ू ने मुस्कुराते हुए, मेरा भाई भी कितना रोमांटिक है, आखिर भाई किसका है, आरज़ू राठौड़ का तो रोमांटिक होना तो बनता ही है। इतना कहकर आरज़ू ने मुस्कुराते हुए अपना मोबाइल निकालकर उन दोनों की एक फ़ोटो खींच दी। दोनों अभी भी पैशनेटली एक दूसरे को किस कर रहे थे और अरमान काफ़ी ज़्यादा डोमिनेटिंग था, जिस वजह से सुकून के होठों पर दर्द हो रहा था क्योंकि अरमान काफ़ी हंगरीली किस कर रहा था, पर सुकून भी उसे नहीं रोक रही थी क्योंकि इन दो दिनों में उसने अरमान को बहुत ज़्यादा मिस किया था। काफ़ी देर तक दोनों एक दूसरे को किस करते रहे। अरमान ने कुछ देर बाद सुकून को छोड़ा। अरमान के छोड़ते ही सुकून लंबी लंबी साँसें लेने लगी। उसने उसने मुँह बनाकर अरमान को देखा कि कि अरमान ने छोड़ने से पहले उसके होठों पर दांत गड़ा दिए थे। सुकून ने अरमान की तरफ़ देखकर घूरते हुए कहा, आपने क्या किया, अब हमारे क्यूट क्यूट लिप्स कैसे दिख रहे होंगे, ये तो सूज गए होंगे ना, और हम कॉलेज में सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल नहीं लगेंगे। सुकून की बात सुनकर अरमान ने उसके माथे पर आ रहे बालों को साइड करते हुए कहा, आप अभी भी सबसे ब्यूटीफुल लग रही हो।
था। काफ़ी देर तक दोनों एक दूसरे को किस करते रहे। अरमान ने कुछ देर बाद सुकून को छोड़ा। अरमान के छोड़ते ही सुकून लंबी लंबी साँसें लेने लगी। उसने गफूर करार मांगू देखा कि कि अरमान ने छोड़ने से पहले उसके होठों पर दांत गड़ा दिए थे। सुकून ने आसमान की तरफ़ देखकर घूरते हुए कहा, आपने क्या किया? अब हमारे क्यूट क्यूट लिप्स कैसे दिख रहे होंगे? ये तो सूज गए होंगे ना, और हम कॉलेज में सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल नहीं लगेंगे। सुकून की बात सुनकर अरमान ने उसके माथे पर आ रहे बालों को साइड करते हुए कहा, आप अभी भी सबसे ज़्यादा खूबसूरत लग रही हो। अरमान की बात सुनकर सुकून मुस्कुराने लगी। उसके लिए यही काफ़ी था कि उसके मिस्टर हैंडसम उसे सबसे ज़्यादा खूबसूरत समझते हैं। वही अरमान ने सुकून का हाथ पकड़ा और गाड़ी में बिठा दिया, क्योंकि वह सुकून को कॉलेज छोड़ने वाला था। वही आरज़ू भी गाड़ी में चुपचाप बैठ गई, क्योंकि वह जानती थी अब उसका भाई उसकी प्रिंसेस को नहीं छोड़ने वाला। मेरी प्रोफ़ाइल पर मैंने दो नई कहानियाँ अपलोड की है, जाकर ज़रूर देखेगा और पसंद आए कोई तो पढ़ेगा भी ज़रूर। मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन नहीं देना चाहती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा आलस आता है और कहानी लिखने में भी देर हो रही है। अरमान सुकून को लेकर गाड़ी के अंदर बैठ गया। अरमान और सुकून के बैठते ही सभी बॉडीगार्ड भी अपनी अपनी गाड़ी में बैठ गए और सभी गाड़ियों का काफिला एक्सेल कॉलेज के लिए निकल गया। एक्सेल कॉलेज मुंबई का सबसे बड़ा और अच्छा कॉलेज था, जहां पर पढ़ाई करने का सपना हर बच्चे का होता था। इसी कॉलेज में अरमान, कार्तिक और आहिल ने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की थी, क्योंकि केबिन के मरने के बाद सब लोग वापस इंडिया आ गए थे। अब इसी कॉलेज में दिव्या, आरज़ू और सुकून पढ़ने वाली थी। गाड़ी में सुकून अरमान से बंदर के बच्चे की तरह चिपक कर बैठी हुई थी। अरमान भी प्यार से उसके सर को सहला रहा था। वही सभी गाड़ियों के जाने के बाद वहां पर आरज़ू, आरज़ू की गाड़ी और आरज़ू के लिए प्रोटेक्शन के लिए चार बॉडीगार्ड्स की गाड़ियां ही खड़ी थी। आरज़ू भी गाड़ी के अंदर बैठ गई और उनकी गाड़ी निकलने ही वाली थी कि अचानक से वहां पर एक और गाड़ियों का काफिला आकर खड़ा हो गया। ये देखकर आरज़ू का मुंह बन गया। उसने कहा, सबके लिए उसके उसके बॉयफ्रेंड आते हैं और मेरा वाला पता नहीं कहाँ गया। उसने इतना कहा ही था कि उसकी नज़र बाहर खड़ी गाड़ियों के काफिले पर गई, जहां पर के के का लोगो बना हुआ था। ये देखकर उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई, क्योंकि यह की की और कोई नहीं कार्तिक कपूर था। उसने मन ही मन का वह खड़ूस मुझे लेने नहीं आएगा। उसने इतना कहा ही था कि उसकी गाड़ी के दरवाजे पर किसी ने नॉक किया। उसने मिरर में से देखा, बाहर कार्तिक बड़े ही एटीट्यूड से खड़ा था। कार्तिक को देखकर आरज़ू हैरान हो गई, पर उसने जल्दी से कार का दरवाज़ा खोला। उसके दरवाज़ा खोलते हैं कार्तिक ने झटके से उसे बाहर निकाला और उसके कानों के पीछे बाल करते हुए कहा, तो क्या कह रही थी बॉक्सर, मैं रोमांटिक नहीं हूँ।
चलो अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि मैं कितना ज़्यादा रोमांटिक हूँ। इतना कहकर कार्तिक ने आरजू को झट से गोद में उठाया और गाड़ी की तरफ बढ़ गया। कार्तिक ने आरजू को कार के अंदर बिठाया। उन दोनों के बैठते ही उनकी कार का काफिला भी एक्सल कॉलेज के लिए निकल गया। वही आरजू को कार में बैठाने के बाद कार्तिक बिना देरी किए उसके होठों पर टूट पड़ा। आरजू ने भी कोई विरोध नहीं किया और वह भी कार्तिक का साथ देने कार का पार्टीशन पहले से ही ऑन था, जिस वजह से कार्तिक और आरजू बेफिक्र होकर एक दूसरे को चूम रहे थे। वैसे उन दोनों को अगर ड्राइवर देख भी लेता तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला था। काफी देर तक एक दूसरे के होठों पर किस करने के बाद दोनों ने एक दूसरे को छोड़ा। दोनों लंबी लंबी साँसें ले रहे थे, उनकी साँसें एक दूसरे के चेहरे पर टकरा रही थी। कार्तिक ने आरजू के होठों को अंगूठे से सहलाते हुए कहा, मुझे इनकी टेस्ट बहुत पसंद है, बॉक्सर दिल करता है इन्हें कच्चा खा जाओ। कार्तिक की बात सुनकर आरजू शर्माने की जगह डेविल स्माइल के साथ बोली, और मुझे इन्हें दिन भर काटने का मन करता है। इतना कहकर उसने आगे बढ़कर जल्दी से कार्तिक के होठों पर बाइट कर लिया। ये देखकर कार्तिक ने हैरानी से कहा, ये क्या किया तुमने? आरजू ने कहा, अपने प्यार की निशानी दी है, संभाल कर रखना कार्तिक बाबू। इतना कहकर आरजू खिलखिलाकर हंसने लगी। आरजू की शरारत देखकर कार्तिक के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई। अरमान की कार में उनकी कार एक्सल कॉलेज के आगे आकर रुक गई थी, पर कार का दरवाजा अभी भी बंद था क्योंकि कार के अंदर अरमान सुकून को सीट पर लिटाकर उसके ऊपर था और उसे पैशनेटली किस कर रहा था। सुकून बार बार हिलने डुलने की कोशिश कर रही थी, पर अरमान के सामने नाजुक से सुकून कहाँ टिकने वाली थी। आखिर में थक हार कर वो चुपचाप सीट पर लेटी रही। काफी देर तक अरमान उसे लगातार किस करता रहा। जब अरमान सेटिस्फाई हुआ तब उसने सुकून को छोड़ा। अरमान के छोड़ देगी सुकून लंबी लंबी साँसें लेने लगी और वह गुस्से से घूर कर अरमान को देख रही थी क्योंकि अरमान ने उसके होठों को बुरी तरह से काटा था। अब सुकून के पिंक लिप्स पूरी तरह से रेड हो चुके थे, जिससे वह और भी ज्यादा क्यूट और प्यारी लग रही थी, पर सुकून को लग रहा था कि अरमान ने उसका लुक खराब किया है, इसलिए उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। सुकून ने अरमान को घूराते हुए कहा, आपकी वजह से आज हम सबसे ज्यादा खूबसूरत नहीं लगेंगे, हमें आप पर बहुत गुस्सा आ रहा है। इतना कहकर सुकून ने मुंह फुला लिया। अरमान ने उसके दोनों गालों पर किस करते हुए एक बार खुद को मिरर में देख लो एंगल, तुम्हें खुद समझ आ जाएगा कि तुम इस वक्त दुनिया की सबसे ज्यादा खूबसूरत लड़की लग रही हो।
अरमान की बात सुनकर सुकून ने उसे अपनी छोटी छोटी आंखों से घूरते हुए कहा, सच्ची अरमान ने कहा, खुद ही देख लो। इतना कहकर अरमान ने अपने मोबाइल का कैमरा सुकून की तरफ किया। सुकून ने पाउट बनाकर अपने मुंह को देखा, सच में वह और भी ज्यादा क्यूट लग रही थी। ये देखकर सुकून की आंखों में चमक आ गई। उसने अरमान की तरफ देखा और कहा, हम तो और भी ज्यादा खूबसूरत हो गए हैं मिस्टर हैंडसम, आपको भगवान जी से धन्यवाद कहना चाहिए क्योंकि हम आपको मिल गए, वरना हमारे जैसे क्यूट इंटेलिजेंट खूबसूरत प्यारी लड़की मिलना आसान बात थोड़ी होती है। इतना कहकर सुकून ने प्राउड वाली स्माइल अरमान को दे दी। सुकून की मासूमियत और प्यारी बातें सुनकर अरमान ने मुस्कुराते, तुम मेरी जिंदगी की वह इबादत हो तो जिसे मैं हमेशा संभाल के रखना चाहता हूँ एंजल। इतना कहकर अरमान ने फिर से सुकून के होठों पर एक सॉफ्ट किस की और साइड में हट गया। अरमान के हटते ही सुकून सीट से खड़ी हो गई। उसके कपड़े अस्त व्यस्त हो गए थे जिसे अरमान ने उसे सही करने में मदद की। वहीं गाड़ी के बाहर निकलकर आरजू कब से सुकून का इंतजार कर रही थी। कार्तिक भी उसके साथ बाहर निकला हुआ था, पर उसके चेहरे पर मास्क था जिस वजह से उसे कोई नहीं पहचान सकता था। आरजू ने कार्तिक की तरफ देखकर कहा, हम तो इनके बाद यहाँ आने के लिए निकले, फिर भी मैं पहले पहुँच गई और बाहर भी निकल गई, पर प्रिंसेस निकलने का नाम नहीं ले रही है। उसने इतना ही कहा था कि कार्तिक ने उसे घूरते हुए कहा, इसकी वजह तुम्हारा जल्लाद भाई है जो कि अभी भी मेरी प्रिंसेस के पीछे पड़ा हुआ होगा। इतना कहकर कार्तिक ने मुंह बना लिया। कार्तिक की बात सुनकर आरजू ने उसे घूरते हुए कहा, खुद तो एक नंबर के बेशर्म हो और मेरे भाई को ये सब कह रहे हो। आरजू की बात सुनकर कार्तिक चुप हो गया। वही गाड़ी में अरमान ने सुकून का चेहरा अपने हाथों में पकड़कर कहा, मेरी बात ध्यान से सुनो, लड़कों से दूर रहना, उनसे बात मत करना, वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होगा एंजल। इतना कहकर अरमान ने एक सीरियस लुक सुकून को दे दिया। अरमान की बातों में सीरियस मैस देखकर सुकून ने अपना सर हिलाया और कहा, हम ऐसा ही करेंगे मिस्टर हैंडसम। उसकी बात सुनकर अरमान ने मुस्कुराते हुए उसके माथे पर किस किया और कहा, अब जाओ। सुकून भी खुशी से गाड़ी से बाहर निकलकर चली गई। उसके बाहर निकलते ही आरजू जल्दी से उसकी तरफ आ गई। कार्तिक भी अपनी गाड़ी में बैठकर ऑफिस के लिए निकल गया। आरजू और सुकून ने एक दूसरे की तरफ देखा और तुम्हारे होठों को क्या हुआ, दोनों ने ये सब एक साथ ही कहा था। फिर दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और खिलखिला कर हंसने लगी।
वही गेट से अंदर जा रहे सभी लड़के लड़कियाँ उन दोनों को ही देख रही थी। दोनों की खूबसूरती बेमिसाल थी, खासकर के सुकून पर आरज़ू भी कॉलेज की बाकी सभी लड़कियों से हजार गुना ज़्यादा खूबसूरत है। सुकून से कम पर सभी लड़के लड़कियाँ दोनों को इस तरह से देख रहे थे जैसे आज से पहले उन्होंने लड़की देखी ही ना हो। वही दोनों ने सबको इग्नोर किया और स्टाइल से चलती हुई अंदर आने लगी। जहाँ से भी वह दोनों गुजरती सब उन्हें पीछे पलट पलट कर देखने खुद को नहीं रोक पाते। इस वक्त सबके दिल और दिमाग में दोनों को देखकर घंटियां बज रही थी। वही लड़कियां तो जल रही थी, क्योंकि उनके बॉयफ्रेंड किसी पागल आशिक की तरह सुकून और आरज़ू को घूर रहे थे। वह दोनों जहां जहां से गुजर रही थी ऐसा लग रहा था जैसे कोई बहुत बड़ा सेलिब्रिटी अभी अभी यहाँ से गुजरा। आरज़ू को तो बहुत मजा आ रहा था पर वह दिखा नहीं रही थी। वह इस तरह से रिएक्ट कर रही थी जैसे उसे इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा हो। वहीं सुकून को भी मजा आ रहा था, आखिर अटेंशन पाना तो उसे बचपन से ही पसंद था। सुकून सबकी तरफ देखकर क्यूट सी स्माइल पास कर रही थी, जिससे लड़क अपने दिल पर हाथ रख कर खड़े थे। वो दोनों एक जगह से गुजरी जहां पर कॉलेज का सबसे फेमस ग्रुप फाइव स्टार जो कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे वह अपनी जिप पर बैठकर खड़े थे। उस ग्रुप में चार लड़के और एक ही लड़की थी। वह लड़की भी लड़कों में ही आती थी क्योंकि वह एक टॉमबॉय थी जिसमें लड़कियों जैसी कोई हरकत नहीं थी। उस लड़की ने उन दोनों की तरफ देखा और कॉलेज के सभी लड़कों की तरफ जो दिल पर हाथ रखकर सुकून और आरज़ू को देख रहे थे। ये देखकर उसने शैतानी मुस्कुराहट के साथ अपने बाकी चारों दोस्तों की तरफ देखा जो उन दोनों की तरफ देखकर घूर रहे थे। उन चारों के रिएक्शन देखकर उस लड़की ने चढ़ाते हुए कहा, गाइस तुम क्या कर रहे हो, हमें अपनी इज्जत भी बचा नहीं होगी। अभी तक हमने एक किसी की रैगिंग नहीं की और तुम चारों बाकी सभी की तरह ही उन दोनों पर लट्टू हो गए हो। उस लड़की की बात सुनकर ग्रुप के सबसे चुलबुले लड़के ने कहा, मायरा स्टॉप, मुझे वह लड़की बहुत पसंद आ गई है, वह कितनी क्यूट है, मैं उसे तो अपनी गर्लफ्रेंड बना लूंगा। इतना कहकर उस लड़के ने मुस्कुराते हुए कहा, ध्रुव जरा एक नज़र उसे देखना, वह कितनी क्यूट है। वही ध्रुव जो इस ग्रुप का सबसे शांत लड़का था जिसे किसी से कोई मतलब नहीं होता था, पर फिर भी अपने दोस्तों का साथ देने के लिए वह है इन सब के साथ हमेशा रहता था और वह कभी किसी को परेशान नहीं करता था। जो उन्हें एक नज़र उस तरफ देखा जहां सुकून और आरज़ू जा रही थी। सुकून को देखकर ध्रुव के दिल की धड़कन बढ़ गई।
वही वह लड़का यानी यानी अमन भी सुकून की तरफ इशारा कर रहा था। ध्रुव ने उसकी बातों का कोई जवाब नहीं दिया। तभी ग्रुप का लीडर यानी कि सिद्धार्थ का ध्यान भी सुकून की तरफ गया। सुकून को देखकर उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आ गई। उसने अपने दांतों में चिंगम चबाते हुए कहा, अभी तो ये दोनों कच्ची कलियां हैं, चलो इन्हें बता देते कि हम कौन हैं। इतना कहकर वह गाड़ी के बोनट से कूदकर नीचे आ गया। सिद्धार्थ की बात सुनकर ग्रुप का चौथा लड़का यानी कि राहुल ने कहा, भाई अभी तो ये दोनों कच्ची कलियां हैं, क्या ये हमारा टॉर्चर सह पाएंगे? इतना कहकर वह हंसने लगा। वही तो चेक करके आना है। इतना कहकर सिद्धार्थ आगे बढ़ने लगा। सिद्धार्थ की बात सुनकर उसके पीछे राहुल और मायरा भी चल दिए। वहीं अमन ने गुस्से से मुंह बनाकर कहा, तुम लोगों से कुछ मत कहो क्योंकि वह तुम्हारी होने वाली भाभी है, क्योंकि अब मुझे वह पसंद आ गई है, मैं तो उसे प्रपोज करके रहूंगा। अमन की बात सुनकर मायरा ने पीछे पलटकर उसे घूरते हुए कर, चुपचाप चल वरना तेरी दोनों टांगे तोड़ दूंगी। मायरा की बात सुनकर अमन ने चिढ़ते हुए कहा, तू तो एक नंबर की चुड़ैल, कभी तो लड़कियों जैसी हरकतें कर लिया कर, हमेशा लड़कों की तरह मारने पीटने की बातें करती रहती है तू, मुझे तो तुझ पर शक भी होता है कि तू लड़की है या नहीं। अमन की बात सुनकर मायरा ने उससे खाजाने नजरों से घूर कर देखा, पर अमन को कोई फर्क नहीं पड़ा। अमन, ध्रुव, मायरा, राहुल, सिद्धार्थ सभी अपने कदम आरजू और सुकून की तरफ बढ़ाने लगे। वही आरजू और सुकून अपनी ही मस्ती में पूरे कैंपस को देखते हुए आगे आगे चल रही थी। वो दोनों जहां जहां से गुजरती सबका अटेंशन खुद ब खुद उन पर चला जाता। तभी सुकून के मोबाइल पर दिव्या का फोन आया। दिव्या का फोन देखकर सुकून चिल्लाकर कहा, तुम कहाँ हो दिव्या, हम दोनों तो कब के कॉलेज पहुंच गए। दिव्या ने कहा, मैं अभी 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 कॉलेज पहुंची हूँ। दिव्या की बात सुनकर आरजू ने कहा, जल्दी से तू अंदर आ जा, हमें तेरा इंतजार कर रहे हैं। दिव्या ने कहा, मैं ग्राउंड में ही हूँ और मुझे तुम दिख भी रहे हो। इतना दौड़ते हुए उन दोनों के पास आ गई। दिव्या आरजू और सुकून के पास पहुंच गई। तीनों ने एक दूसरे को गले लगाया और फिर से अपने ही मस्ती में कैंपस घूमने लगी। सभी लड़के लड़कियां उन तीनों को ही देख रहे थे। तीनों किसी अप्सरा से कम सुंदर नहीं थी। वह एक और खूबसूरत लड़की को देखकर अमन ने अपने दिल पर हाथ रखते हुए कहा, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा कि इतनी खूबसूरत लड़कियां भी दुनिया में होती हैं। प्लीज भाई लोग इन तीनों को छोड़ दो ना, तीनों में से एक तो पट जाएगी मुझसे, वरना अगर उन्हें मुझ पर गुस्सा आया तो कोई भी नहीं पटेगी।
अमन की बात सुनकर मायरा ने एक मुक्का उसके पेट पर मारा और कहा, चुपचाप चल वरना तेरे दांत भी तोड़ दूँगी। मायरा की बात सुनकर अमन ने मुँह बना लिया और पाँचों उन तीनों के पास चलने लगे। वह तीनों अभी कैंपस देखी रही थी कि तभी उनके सामने फाइव स्टार ग्रुप आकर खड़ा हो गया। अचानक से इस तरह से उन पाँचों के सामने आकर खड़े होने के कारण सुकून का बैलेंस बिगड़ने ही वाला था, पर आरज़ू ने उसे संभाल लिया। सुकून ने गुस्से से अपनी नज़रों पर उठाकर देखा, उसके सामने चार हैंडसम लड़के और एक टॉमबॉय लड़की खड़ी थी जो कि उन तीनों को ही घूर रहे थे। ये देखकर सुकून की आँखें छोटी छोटी हो गई। उसने उन पाँचों की तरफ़ देखकर अपने दोनों हाथ कमर पर रखे और पाँचों को घूरते हुए कहा, ये क्या बदतमीजी है, अगर हम तुम्हारी वजह से गिर जाते और हमारे क्यूट से फेस पर चोट लग जाती है तो। इतना कहकर उसने घूर कर उन पाँचों को देखा। वही उसकी प्यारी सी मीठी सी आवाज़ और उसके इतने क्यूट क्यूट एक्सप्रेशन देखकर अमन तो जैसे उस पर लड्डू ही हो गया था। यही कुछ हाल बाकी तीनों लड़कों का भी था, पर उन्होंने ये ज़ाहिर नहीं होने दिया। वही मायरा ने एटीट्यूड से सुकून के सामने चुटकी बजाते हुए कहा, तुम्हें पता भी है तुम किसके सामने बात कर रही हो? मायरा की बात सुनकर सुकून ने उसे घूरते हुए कहा, हमें क्यों पता होगा, तुम कोई प्राइम मिनिस्टर हो और तुम लड़का हो या लड़की। वही सुकून की बात सुनकर अमन की हँसी छूट गई और वह ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। अमन को हंसता देख सुकून ने उसे छोटी आँखों से घूरते हुए कहा, तुम क्यों हंस रहे हो, तुम्हारे दांत किसी बंदर से कम नहीं है। वहीं सुकून की बात सुनकर अमन का हंसना अचानक से बंद हो गया और सब लोग हैरानी से सुकून को देखने लगे। Five star group Excel college में काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस था, क्योंकि इनमें से हर कोई काफ़ी रिच फैमिली से बिलोंग करता था, जिनकी पहुँच बहुत ही ज़्यादा थी, जिस वजह से इनसे पंगे लेने की कोई हिमाकत भी नहीं करता था और वह ये सब इस बात का अच्छे से फ़ायदा उठाकर कॉलेज के सभी लोगों को परेशान करते थे। सुकून की बात सुनकर सिद्धार्थ ने उसे घूरते हुए कहा, तुम्हारी जबान कुछ ज़्यादा नहीं चल रही, लगता है काटना पड़ेगा। सिद्धार्थ की बात सुनकर सुकून ने उसे गुस्से से घूरते हुए कहा, तुम्हारी औकात नहीं है सुकून कपूर की ज़ुबान काटने। सुकून की बात सुनकर राहुल, ध्रुव, अमन और मायरा हैरानी से सुकून को देखने लगे, क्योंकि वह सब जानते थे कि सिद्धार्थ के साथ कोई भी बदतमीजी से बात करे तो वह खुद की बुरी किस्मत को न्योता दे देता है, क्योंकि सिद्धार्थ इतनी आसानी से किसी को ऐसे ही नहीं छोड़ता। वही सुकून की बात सुनकर।